हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे बीसीसी और पीसीसी के बीच में जो अगला ईसीएस का सीरीज का दोस्तों पहला मुकाबला होने वाला है। ठीक है, मैं दोनों ही टीमों की ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ। टी टेन करियर में अपने प्लेयर्स ने दोस्तों यहाँ पे क्या रिकॉर्ड बनाया है, कौन से बॉलर्स कंप्लीट आपको यहाँ पे दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, किसी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए अपने team के अंदर ले सकते हो, सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूं। तो इस वीडियो को क्या करना है, एक बार अंत तक ज़रूर वॉच करना गाइज। वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो और इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। गाइज इस मैच का जो फाइनल team है ना, आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। लाइनअप के बाद अगर कोई भी चेंजेस होता है तो वो team मैं आपको फाइनल team के रूप में अपडेट कर देता हूं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और कमेंट जहां करते हैं ना, पहला कमेंट में आपको लिंक पिन किया हुआ मिल जाएगा, आप उसमें भी क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो I hope आपने अभी तक ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं गाइज। ये जो मैच है ना, विनर क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा और दोस्तों बारह तीस में ये मुकाबला देखने को मिलेगा गाइज। और यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं तो फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर बहुत लो बताया जा रहा है, जिस प्रकार का ये ग्राउंड है दोस्तों, मतलब बॉलिंग पिच आप समझ सकते हैं, मतलब बॉलर्स को इस ग्राउंड पे सपोर्ट मिल सकता है। ठीक है, ध्यान रखना इस बात का, बॉलिंग पिच है, इसी लॉजिक पे आपको team क्रिएट करना है। बीसीसी के team के तरफ से आपको यहाँ पे प्रताप आर जगताप खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि राइट हैंड बल्लेबाजी करते हैं। टी टेन दो हज़ार बीस का रिकॉर्ड इनके पास है, जो कि पाँच मैच के अंदर इनको बल्लेबाजी और गेंदबाजी करने का मौका नहीं दिया था। वहीं अगर बात करते हैं यहाँ पे शाहिल के बारे में, टी टेन दो हज़ार बीस का रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे, चार मैच के अंदर इन्होंने सतहत्तर रन बना के एक विकेट निकाले, राइट हैंड बल्लेबाजी करते हैं, मजबूत प्लेयर है। बैटिंग में इमरान उल हक राइट हैंड बल्लेबाजी करते हैं। टी टेन दो हज़ार इक्कीस में पाँच मैच के अंदर उन्नीस रन स्कोर करा है, विकेट नहीं मिले दोस्तों, लेकिन ये team के टॉप ऑर्डर पे लगभग बल्लेबाजी करते हैं। बाकी बात करते हैं यहाँ पे अमृतपाल राय के बारे में, चार मैच के अंदर अट्ठाईस रन स्कोर करा है दोस्तों। बाकी शकीब मुख्तर की बात करेंगे तो आठ मैच के अंदर पचासी रन बनाया है, तो टी टेन रिकॉर्ड इनके नाम भी काफ़ी बढ़िया है। जाहिद महमूद जो कि सात मैच के अंदर एक सौ इकतीस रन बनाया दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, इनको भी अपने team में ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर में जेब इकबाल जो कि दोस्तों बीस मैच के अंदर इक्कीस रन बना के तेईस विकेट निकाले हैं। ये जो प्लेयर है ना, मतलब जिस प्रकार का बॉलिंग इन्होंने करा है अपने टी टेन का रिकॉर्ड में, बहुत मजबूत प्लेयर है, इनको अपने team में ज़रूर ट्राई करना है आपको। ऋतिक तोमर जो कि यहाँ पे दो मैच के अंदर अंठावन रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाला है। बाकी यहाँ पे शकीब की बात करें, शकीब भुयान जो कि आठ मैच के अंदर दोस्तों इकहत्तर रन बना के दस विकेट निकाले हैं। ये भी खिलाड़ी बहुत मजबूत है, इनको अपनी team में आप ट्राई कर सकते हैं, जो बल्लेबाजी के साथ साथ आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे।
बाकी बात करेंगे देवजी के बारे में, दस मैच के अंदर तीन सौ चौंतीस रन बना के ग्यारह विकेट निकाले हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, इनको अपने team में ज़रूर ट्राई करना, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इनको ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग में यहाँ बात करेंगे अली वकार के बारे में, आठ मैच के अंदर अट्ठाईस रन बना के सात विकेट, ये team के मेन गेंदबाज है। अरीफ का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, एक मैच के अंदर एक विकेट निकाले हैं। निर्मल कुमार जो कि चार मैच के अंदर तैंतालीस रन बना के तीन विकेट निकाले दोस्तों, इनका भी आप बॉलिंग देख सकते हैं। रविंद्र सिंह की बात करेंगे, आठ मैच के अंदर बयालीस रन बना के आठ विकेट निकाले हैं। अब यहाँ पे अबुल फरहान आठ मैच के अंदर सैंतालीस रन दस विकेट, ये team के बहुत बढ़िया प्लेयर है जो बल्लेबाजी तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। कमल सिंह की बात करेंगे, दस मैच के अंदर चार रन बना के एक विकेट, इनको भी अपनी team में आप ले सकते हैं, लेकिन इनको ड्रॉप करना क्योंकि इनसे बेटर रिकॉर्ड बेटर रिजल्ट आप देख सकते हैं इन प्लेयर्स का। बाकी ये बीसीसी का रिकॉर्ड है जो आप देख रहे हैं गाइज, ये सेम सेम आपको प्लेइंग इलेवन इस मैच के अंदर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन पीसीसी की बात करते हैं तो हिलाल अहमद खेलते हुए नजर आएंगे, पाँच मैच के अंदर बयालीस रन बनाया हुआ है। वहीं अगर बात करेंगे राज के बारे में दोस्तों, ये जो है ना ये पाँच मैच के अंदर छः रन स्कोर करा है दोस्तों, इनको ड्रॉप करना। सुधीर पाँच मैच के अंदर पाँच रन को भी अवॉइड करना। बैटिंग में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जहांगीर खेलते हुए नजर आएंगे जो कि दस मैच के अंदर देखोगे दो हज़ार बीस इक्कीस का रिकॉर्ड, मतलब इक्कीस बाईस का रिकॉर्ड, आठ मैच के अंदर ओनली चौंतीस रन बना के वन विकेट निकाले हैं। प्रकाश यहाँ पे दो हज़ार बीस टी टेन में पाँच मैच के अंदर उन्नीस रन स्कोर करा है, तीन विकेट निकाला है। सूर्या चार मैच के अंदर दोस्तों सिक्सटी टू रन चार विकेट निकाले हैं। वहीं अगर बात करें केवल मेहता के बारे में तो तीन मैच के अंदर एक रन छः विकेट निकाले दोस्तों, ये भी team के मेन गेंदबाज है। अब ऑलराउंडर में देखोगे अरुण अशोकन खेलते हुए नजर आएंगे जो कि पाँच मैच के अंदर छियालीस रन बना के दो विकेट चटकाए हैं। ये भी team के काफ़ी बढ़िया गेंदबाज बल्लेबाज है दोस्तों, साथ ही साथ गेंदबाजी भी कुछ ओवर करते हुए दिखेंगे। वहीं अगर बात करेंगे स्वदेश के बारे में तो पाँच मैच के अंदर एक सौ चार रन बनाए, तीन विकेट निकाले, इनको अपनी team में आप ले सकते हैं एज ए बैट्समैन, बॉलिंग भी करते हुए आपको दिखेंगे। शरण पाँच मैच के अंदर चौदह रन एक विकेट निकाले। अब रहा बॉलिंग की बात तो अली हसन सत्तर जो कि चार मैच के अंदर तीन विकेट निकाले हैं। वहीं दीपक कुमार पटेल पाँच मैच के अंदर दो रन बना के तीन विकेट निकाले, ये भी team की मेन गेंदबाज है। सुमित पटेल जो कि चार मैच के अंदर पंद्रह रन बना के दो विकेट निकाले। शमीरा की बात करते हैं तो पाँच मैच के अंदर दो विकेट इनको मिला है। ये दोनों ही टीमों का ना यहाँ पे प्लेइंग इलेवन है गाइस, ध्यान रखना, ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन आपको इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। अब आपको इसमें से जो भी बेटर लग रहा है अपने team में आप ट्राई कर सकते हैं गाइस। डिटेल्स सारे प्लेयर्स का आपके सामने है, हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है, चलिए उस team की ओर आगे बढ़ेंगे। देखो शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। पीसीसी के team की तरफ से दोस्तों यहाँ पे दो खिलाड़ी आपके लिए बेस्ट रहेंगे, एच अहमद को ट्राई कर सकते हो या फिर एस ग्रोवर को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। दोनों का रिकॉर्ड मुझे बेटर लगा है, लेकिन मैं एच अहमद के साथ जाना चाहूँगा क्योंकि पीसीसी की team की तरफ से ये जो खिलाड़ी है ना team के थोड़ा जल्दी बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं। अब रहा बैटिंग की बात तो तीन बैट्समैन जिसमें से ए राय इंपॉर्टेंट रहेंगे जो team के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे। टी टेन रिकॉर्ड बल्लेबाजी में इनका बहुत शानदार है। जे अहमद का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन दोस्तों रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है। आयु हक का भी रिकॉर्ड मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, लेकिन सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है। पीसीसी की team की तरफ से इनका रिकॉर्ड मुझे बेटर लगा है, सिलेक्शन कम है, लेकिन इस मैच के अंदर ये खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेगा। जिसन महमूद को भी ट्राई करूँगा, ये भी team के मेन प्लेयर है, बल्लेबाजी आपको team के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। ये तीन बैट्समैन बैटिंग सेक्शन से आपके team में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब रहा बॉलिंग की बात, तो चार बॉलर जिसमें से जे इकबाल को मैंने ले रखा है, इनका सिलेक्शन कम है, आर टोमर को काफ़ी लोगों ने लिया हुआ है इनकी जगह, लेकिन इनका रिकॉर्ड से मुझे काफ़ी बेटर जे इकबाल का लगा है, ठीक है। जो बॉलिंग से देखोगे ना बहुत सुपर बॉलिंग करा है दोस्तों। ये अशोकन को तो वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के लिए ले सकते हो, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है। दिविजी को अपनी team में ट्राई करेंगे जो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी करेंगे। ये चारों मतलब आपकी team में होना तो मस्ट है। बाकी आर टोमर चॉइस आपका है दोस्तों, अगर ये लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, डिटेल्स आपने भी दिखा है दोस्तों। अब रहा बॉलिंग की बात, तो तीन बॉलर जिसमें से ए वकार team के मेन गेंदबाज है, दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। ए हसन को मैंने ट्राई करके रखा है दोस्तों यहाँ पे। एस फराद को ट्राई करेंगे जो बीसीसी के team की तरफ से दो ओवर कंप्लीट गेंदबाजी आपको करते हुए दिख जाएंगे। अब रहा कैप्टनसी की बात ना, कैप्टनसी के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे आ, सबसे बेस्ट बताऊंगा कि इनको अपने team में ट्राई करना या फिर अशोकन के साथ भी जा सकते हैं। और यहाँ पे मतलब दो ऑप्शन है आपके पास, आप इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मतलब इन तीनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए ले रहा हूँ। अगर आप जीएल के लिए थोड़ा सा अगर आप यहाँ पे दोस्तों हट के team क्रिएट करना चाहते हैं तो ये भी बेस्ट रहेंगे। बाकी ये team अभी आप लोग सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना। इस मैच का फाइनल अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। Thanks for watching guys.